हेलो गाइस, मेरा नाम शुभम, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। ये है मेरे पास Infinix Note 30 5G smartphone और इस स्मार्टफोन में आपको बहुत सारे हिडन फीचर और टिप्स एंड टिप्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कैमरा के अराउंड लाइटिंग इफेक्ट वाले फीचर, EOD के फीचर, my video show वाले फीचर, इन लार्ज फोल्डर वाले फीचर और वगैरह वगैरह। इसमें बहुत सारे हिडन फीचर और टिप्स एंड टिप्स देखने को मिल जाते हैं जो कि I think आपको नहीं पता होंगे। अगर आप Infinix Note 30 5G smartphone ले रहे हैं या लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच करते रहेगा, आपको सभी फीचर्स के बारे में पता लग जाएगा जो इसके अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। वीडियो में आगे जाके पहले लोग तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले फीचर की बात किया तो वो आपको देखने मिलता है इनलार्ज फोल्डर का ऑप्शन। मान लीजिए ये फोल्डर है, इस फोल्डर पर मैं प्रेस एंड होल्ड करता हूं तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा इनलार्ज। इनलार्ज पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखते हैं ये इनलार्ज हो चुका है और किसी भी ऐप को एक्सेस कर सकता हूँ। और वापस इसे नॉर्मली करना है तो इस पर प्रेस एंड होल्ड करूंगा और सिंक पे क्लिक कर दूंगा, ये वापस नॉर्मली हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो काफी कमाल का फीचर देखने मिलता है। होम स्क्रीन पे प्रेस एंड होल्ड कीजिए, सेटिंग में जाइए और यहाँ पे मिलेगा फर्स्ट ऑप्शन, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। सबसे पहले आइकन के साइज को कस्टमाइज वगैरह कर सकते हैं जो कि सभी फोनों में आपको मिलता है, तो इसमें भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे मिलता है टेक्स्ट कलर का ऑप्शन, ये काफ़ी कमाल का फीचर है यार। मान लीजिए आपके जो ऐप है उसका जो टेक्स्ट है उसको व्हाइट रखना है, व्हाइट पे क्लिक कर दूंगा तो ये व्हाइट हो चुका है। देखिए टूल लिखा व्हाइट कलर में, इसको ब्लैक करना है तो ब्लैक वगैरह भी कर सकते हैं, तो अपने मन मुताबिक इसको चेंज वगैरह कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो वो आपको काफ़ी सारे गेस्चर इस फोन के अंदर आपको देखने मिलते हैं। प्रेस एंड होल्ड करेंगे, सेटिंग में जाओगे, यहाँ पे मिलेगा गेस्चर का ऑप्शन, यहाँ पे मिलेगा स्लाइड अप ऑन लॉन्चर। अब इसको चेंज वगैरह भी कर सकते हैं नोटिफिकेशन बार में, क्विक सर्च के अंदर, वो आपकी मर्जी है, लेकिन आपको दिखा रहा हूँ जो बाय डिफॉल्ट होता है। अब देखते हैं नीचे की ओर से स्वाइप करूंगा तो ऐप ड्रॉप हो चुका है और यहाँ पे सभी ऐप शो कर रहे हैं, तो ये चीज़ आपको देखने मिलती है। और नेक्स्ट यहाँ पे गेस्चर आपको देखने मिलता है, जैसे कि देखते हैं स्लाइड डाउन ऑन लॉन्चर, तो यहाँ पे क्विक सर्च ओपन हो जाएगा, ये सेट किया हुआ बाय डिफॉल्ट। तो यहाँ पे देखते हैं मैं आप स्वाइप करता हूँ तो ऑटोमेटिकली सर्च बार ओपन हो चुका है। तो अपने मन मुताबिक इसको चेंज वगैरह कर सकते हो, गेस्चर के अंदर क्या आपको सेट करना है तो वो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो ये चीज़ भी आपको वहीं पे देखने मिलेगी। सेटिंग में जाओगे तो यहाँ पे मिलेगा नंबर, इस पर आप क्लिक करोगे, जब भी किसी भी ऐप पे नोटिफिकेशन आ रहा है वो नंबरिंग शो होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, तो अपने हिसाब से इसको तो हाइड वगैरह करना चाहते हैं तो बेशक आप कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पे देखते हैं डेस्कटॉप फोल्डर ऑफ, ये चीज़ लिखा होगा, इसको आप इनेबल कर दोगे ना तो एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा जो आप रेगुलर ऐप में यूज कर रहे हो, यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो ऐप आते रहेंगे। रिसेंट ऐप में आपने जो भी ऐप्स यूज किए होंगे वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग, इसको ऑन ऑफ करना चाहते हो तो बेशक आप कर सकते हैं। नेक्स्ट इस फोन के अंदर आप ना हाइड ऐप भी कर सकते हैं। हाइड ऐप नहीं मतलब हाइड वीडियो इमेजेस सब कर सकते हैं। प्रेस एंड होल्ड करना है और यहाँ पे मिलेगा हिडन ऐप, इस पर आप क्लिक कर दोगे तो जो भी आपने पासवर्ड लगाया होगा लगा लीजिए, जैसे कि मैंने ये पासवर्ड लगाया हुआ है। पिक्चर वीडियो ऐप्स, जैसे कि मैंने ऐप्स को हाइड किया हुआ है तो इसको हाइड वगैरह कर सकते हैं। प्लस वाले साइन पे जाके और भी ऐप्स को मैं हाइड कर सकता हूँ, तो इसमें हाइड वाले फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। और वीडियोज़ को हाइड करना है, डॉक्यूमेंट को हाइड करना है, इन सभी को आप इस फोन के अंदर हाइड वगैरह कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको देखने मिलता है मोबाइल की सेटिंग में। जैसे मोबाइल की सेटिंग में जाओगे यहाँ पे मिलेगा सिस्टम का ऑप्शन। सिस्टम के ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे मिलेगा सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन। ये सभी फोनों में पाया जाता है और इस फोन में भी आपको ये फीचर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे सबसे पहले मिलेगा मोर सेटिंग का ऑप्शन, इसको देखते हैं राइट बटन को लेफ्ट करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। भाई साहब इस हिसाब से चेंज वगैरह कर सकते हैं, जहां से आपका बैक बटन सेट बैठता है वो आप कर सकते हैं।
नेक्स्ट, अपने फ़ोन के अंदर बटन को ही हाइड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इस पर क्लिक कीजिए तो आपका बटन हाइड हो जाएगा और यहाँ से आपका फ़ोन बैक होएगा और यहाँ से बैक होएगा, होम स्क्रीन पे ऐसे जाएगा। तो इस प्रकार से ये सिस्टम नेविगेशन का फीचर इसमें भी आपको देखने को मिल जाता है। तो फिलहाल के लिए मैं बटन पर क्लिक कर लेता हूँ। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको कुछ स्पेशल फीचर देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि इन्फिनिक्स वाला नाम ही दिया है इसका स्पेशल फंक्शन। सेटिंग में जाइए, स्पेशल फंक्शन पर क्लिक कीजिए, यहाँ पे मिलेगा मल्टी विंडो का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इन दोनों ही ऑप्शन को आप ऑन कर दीजिए। अब मान लीजिए जो भी ऐप मल्टीपल विंडो को सपोर्ट करते होंगे, जैसे कि यहाँ पर नीचे की स्वाइप करता हूँ तो देखते हैं यहाँ पे देखते हैं ऑटोमेटिकली ये छोटी सी विंडो में ओपन हो चुका है, है ना, काफ़ी इंटरेस्टिंग। इसको इस प्रकार से करेंगे तो बड़ा हो जाएगा और इस प्रकार से आप इसको ड्रैग वगैरह भी कर सकते हैं, इनलार्ज वगैरह कर सकते हैं और कैंसिल वगैरह करना है तो कैंसिल वगैरह भी कर सकते हैं। और ये चीज़ आप ना यहाँ इस प्रकार से भी कर सकते हैं, प्रेस एंड होल्ड कीजिए यहाँ पे तो भी ये देखते हैं छोटी सी विंडो में ओपन हो जाएगा। तो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़। और मल्टी विंडो के नीचे आपको एक और देखने को मिलता है सीन सेटिंग, इस पर आप क्लिक कर दोगे, इनको आप ऑन कर दोगे तो ये देखते हैं जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा तो वहाँ पे एक साइन देखने को मिलेगा इसको छोटी सी विंडो में ओपन करने का। तो ये चीज़ भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। मल्टी विंडो के नीचे आपको यहाँ पे आपको फ्यूजन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस ऑप्शन पे क्लिक करके इस फोन के अंदर आप रैम को एक्सटेंड कर सकते हैं, वर्चुअल रैम को। जैसे कि आपने 4GB वाला फोन बाय किया होगा या 8GB वाला बाय किया होगा, अपने हिसाब से देख लेना, तो उसमें 8GB RAM और एक्सटेंड वगैरह कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट फीचर की मैं बात करूँ, नेक्स्ट फीचर जस्ट इसके नीचे ही आपको देखने को मिलता है जिसका नाम है स्मार्ट पैनल का फीचर। इस पर आप क्लिक करेंगे, जैसे कि मैंने इसको ऑलरेडी ऑन किया हुआ है। अब देखते हैं यहाँ से स्वाइप करता हूँ, लेफ्ट से भी कर सकते हैं, राइट से भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखते हैं ऑटोमेटिकली एस आ रहा है, मतलब स्मार्ट पैनल ओपन होने वाला है। और इसमें काफ़ी सारे ऐप आपको देखने को मिलते हैं और एडिट पे जाके इसको अपने हिसाब से जो भी ऐप्स यहाँ पे ऐड करना है वो आप कर सकते हैं। ये यूजफुल फीचर काफ़ी है, काफ़ी लोग इसका यूज़ करते हैं। मान लीजिए काफ़ी सारे लोग होते हैं ना व्हाट्सअप, फेसबुक ये रेगुलर तौर पर यूज करते हैं, तो उनको फाइंड करने की जरूरत ना पड़े, यहीं से स्वाइप करके वो ऐप को एक्सेस कर सकते हैं। जो भी रेगुलर ऐप है वहाँ पे ऐड कर लीजिए आप। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको देखने मिलता है सोशल टर्बो का ऑप्शन। इस ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ये काफ़ी कमाल का फीचर है। सबसे पहले देखते हैं वॉइस चेंजर का फीचर देखने को मिलता है। इसको आप ऑन कर दोगे ना, जब भी कॉल करोगे, जो भी अपने वॉइस सेट करोगे उस वॉइस के अंदर उसको आवाज़ जाने वाली है। तो ये वॉइस चेंजर का फीचर भी देखने को मिलता है। काफ़ी सारे फोनों में नहीं होता, लेकिन इस फोन में आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको देखने को मिलता है वीडियो रीटचिंग का ऑप्शन। ये ऑप्शन कौन देता है यार, लेकिन इन्फिनिक्स वालों ने दिया हुआ। इसको ऑन कर दीजिए, जब भी कोई वीडियो कॉल करोगे तो यहाँ पे एक मेनू आ जाएगा। अपने स्किन को गोरा वगैरह करना चाहते हो, स्मूथ करना चाहते हो तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहने वाला है वीडियो कॉल के साथ इस फीचर का आप यूज करोगे तो ये फीचर भी दिया है। नेक्स्ट इसकी आपको देखने मिल जाता है यहाँ पे वॉइस रिकॉर्डर का ऑप्शन, इसको अनेबल कर दीजिए। और इसके अंदर क्या होगा, आप व्हाट्सएप पे जब भी कोई कॉल कर रहे हो या सोशल मीडिया पे कॉल कर रहे हो तो वहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं होता ना, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली एक मेनू हो जाएगा और उसके कॉल को रिकॉर्ड वगैरह भी कर सकते हो। तो है ना काफी इंटरेस्टिंग, व्हाट्सएप के कॉल को भी रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो आप। और नेक्स्ट फीचर की बात करें तो ये आपको देखने मिलता है पीक मोड का फीचर। इसको अनेबल करने के बाद क्या होगा, व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज आ रहे हैं ना उसको बिना सीन किए आप रीड वगैरह कर सकते हो, चाहे उसने मल्टीपल मैसेज क्यों ना किए हो। तो ये भी आपको देखने मिल जाता है। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको देखने मिलता है स्टिकर मेकर का फीचर। इसके अंदर अपना खुद का एक स्टिकर वगैरह क्रिएट कर सकते हो और किसी को सेंड करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हैं, है ना काफी इंटरेस्टिंग। और यहाँ पे देखते हैं जैसे आप व्हाट्सअप इंस्टॉल कर लोगे तो इसको आप अनेबल कर पाओगे। जब भी कोई व्हाट्सअप से नोटिफिकेशन आ रही है, कॉल आ रही है, तो यहाँ पे फ्लैश लाइट आपकी ब्लिंक करने लगेगी पीछे वाली, तो ये चीज़ भी आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको देखने मिलता है गेम मोड का फीचर। इस फोन के अंदर गेम मोड का फीचर भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे मेन बात है कि इसमें बाईपास चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसको अनेबल कर दीजिए यहाँ से। जब भी आपके फोन के अंदर बैटरी लो हो जाएगी तो यहाँ पे क्या होगा, आपका फोन की बैटरी चार्ज नहीं होगी, डायरेक्टली आपका मदरबोर्ड चार्ज होएगा बाईपास चार्जिंग की मदद से, जिससे आपकी बैटरी परफॉर्मेंस काफ़ी सही देखने को मिलेंगी गेमिंग के दौरान, है ना। काफ़ी इंटरेस्टिंग बाईपास चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि अदर ब्रांड में आपको नहीं देखने को मिलता। और नेक्स्ट चीज, अपना एक्सपीरियंस वगैरह भी चेंज कर सकते हो गेम के अंदर, जैसे कि आपको क्लासिक चाहिए, कलरफुल टाइप में चाहिए, कलर सॉफ्ट कलर चाहिए या इस प्रकार से चाहिए, तो जो अपने हिसाब से जो भी सेट करना है डेफिनेटली आप कर सकते हो। और काफ़ी सारे गेम के अंदर आपको सेटिंग देखने को मिलता है, नोटिफिकेशन ऑफ करने का, ऑन करने का, तो ये बेसिकली सभी फोनों में पाए जाते हैं, वो आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो कई लोगों को ये पता नहीं होगा एक्स क्लोन क्या है। एक्स क्लोन ड्यूल ऐप वाला ही फीचर है जो अदर ब्रांड ड्यूल ऐप बोलते हैं। जैसे कि एक फ़ोन के अंदर आप ड्यूल फेसबुक यूज करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो इसको ऑन करके, इंस्टाग्राम डबल अकाउंट यूज करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट इस फोन के अंदर आपको देखने को मिलता है एक्शन एंड गेस्चर का ऑप्शन। एक्शन एंड गेस्चर पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मिलेगा क्विक स्टार्ट का ऑप्शन। इस पर क्लिक करके किसी भी ऐप को आप क्विक स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कैमरा वाले फीचर को ऑन किया हुआ है, यूट्यूब वाले को ऑन किया हुआ है, जैसे कि आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पे ऑफ स्क्रीन पे जाता हूँ और यहाँ पे सी ड्रॉ कर देता हूँ। तो सी ड्रॉ करने के बाद ऑटोमेटिकली कैमरा ओपन हो चुका है ना, तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। तो अपने हिसाब से जो भी आपको सेट करना है, जैसे कि जेड पे जो भी रखना वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, यहाँ पे अपना ऐप भी रख सकते हैं, तो वो आप चेक कर लें। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पे टैपिंग बैकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस पर क्लिक कर दीजिए, जैसे कि मैंने इसको ऑलरेडी ऑन किया हुआ और ऑफ कर देता हूँ अपने स्क्रीन को और यहाँ पे डबल टैप करता हूँ तो ऑटोमेटिकली स्क्रीन ऑन हो चुकी है बिना बटन के, बस डबल टैप किया है मैंने। तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको और भी कुछ देखने को मिलता है, म्यूजिक गेस्चर, इसको ऑन कर दोगे तो म्यूजिक को ऑफ स्क्रीन के अंदर यहाँ पे प्ले एंड पोज वगैरह कर सकते हो। जैसे कि मैंने ये स्टार्टिंग वाला फीचर बताया ना, वैसे ये म्यूजिक वाला फीचर आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो फ्लिप म्यूट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब ये क्या है, इसको आप ऑन कर दोगे तो जब भी कोई कॉल आ रहा है तो ऐसे आप कर देना तो ऑटोमेटिकली उसका देखते हैं म्यूट हो जाएगा कॉल। तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट फीचर की बात किया तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इसका ऑप्शन। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे, जैसे इसको आप ऑन करोगे और जब भी कोई कॉल आएगी तो और इसको आप अपने ईयर के पास लेके जाओगे तो ऑटोमेटिकली वो कॉल रिसीव हो जाएगी बिना बटन के। और यहाँ पे एक और फीचर देखने को मिलता है लिफ्ट टू बैकअप। ये फीचर क्या है, इसको आप ऑन कर दीजिए और इससे क्या होगा, जैसे कि मैंने कोई बटन यूज करता है और इस प्रकार तो ऑटोमेटिकली देखते हैं स्क्रीन ऑन हो चुकी है। तो इस प्रकार से देखने को मिलता है, कोई भी टैब वगैरह भी करने की जरूरत नहीं है इस फंक्शन के अंदर आप। और नेक्स्ट आपको पता है सभी फोनों में 3 फिंगर से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसमें भी ले सकते हैं, लेकिन इसके अंदर एक आपको और फीचर देखने को मिलता है, प्रेस एंड होल्ड कीजिए। प्रेस एंड होल्ड करने के बाद यहाँ पे पार्सल स्क्रीनशॉट का फीचर भी देखने को मिलता है, जितना स्क्रीनशॉट लेना है वो आप ले सकते हैं। और यहाँ पे कस्टम का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अपने राउंड के हिसाब से जो भी आपको खुद को पोजीशन यहाँ पे ड्रॉ करके स्क्रीनशॉट लेना है वो भी आप इसके अंदर ले सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात किया तो वो आपको देखने को मिलता है इसके अंदर फोलेक्स का फीचर। अब ये फीचर इंडिया में उतना ज़्यादा यूजफुल नहीं है क्योंकि इंडिया में अच्छे तरीके से उतना वर्क नहीं करता। ये बेसिकली मैं फीचर बताता हूँ जब भी कोई अपनी लैंग्वेज सेट कर लीजिए, वो अगला बोलेगा तो आपको ट्रांसलेट करके देगा, वॉइस के अंदर भी एंड टेक्स्ट के अंदर भी। लेकिन इंडिया के अंदर अभी ये ठीक तरीके से वर्क नहीं करता, तो इसके बारे में हम ज़्यादातर से बात नहीं करेंगे। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको मिलता है प्राइवेसी के अंदर। अब इस फोन के अंदर इतने सारे फीचर है ना, मतलब कहीं थक ना जाऊँ मैं वीडियो में बताते बताते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं प्राइवेसी के अंदर जैसे जाओगे तो यहाँ पे मिलेगा ऐप लॉक का फीचर। इस फोन के अंदर ऐप लॉक भी लगा सकते हो बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप की। नेक्स्ट फीचर यहाँ पे एक्स हाइड का फीचर देखने को मिलता है। इसमें मैंने आपको बताया सभी ऐप्स को हाइड कर सकते हैं, वीडियो को हाइड कर सकते हैं, जो कि वहाँ से भी आप कर सकते हैं। एक्स लोन में आपको मतलब किसी भी ऐप को ड्यूल ऐप क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है सिक्योर कीबोर्ड का फीचर। ये फीचर क्या है, तो इसको अनेबल कर देंगे तो यहाँ पे देखते हैं ऑटोमेटिकली इसको इस पे सेट कर दीजिए, तो इससे क्या होगा, नंबरिंग उल्ट फुल्ट हो जाएगी। जैसे कि 1 2 3 है ना, तो देखते हैं 1 9 3, जिससे आपके पास में कोई बंदा खड़ा है तो उसको ठीक तरीके से पता नहीं लग पाएगा आपने क्या पिन लगाया, या इसके ब्राइटनेस को आप कम करना चाहते हो बिल्कुल ही विजिबल ना, तो वो भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पे पीक प्रूफ का फीचर देखने को मिल जाता है। इसको अनेबल कर दोगे तो क्या होगा, ये देखते हैं जितने भी एरिया है आप सिलेक्ट वगैरह करोगे तो उस एरिया को ये हाईलाइट वगैरह करेगा, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। और नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको नोटिफिकेशन पैनल में देखने को मिल जाती है। यहीं से अपने फोन के अंदर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हो बिना थर्ड पार्टी ऐप के, तो वो भी आप कर सकते हो। नेक्स्ट फीचर और भी कुछ देखने को मिल जाते हैं, जो कि टोगल में यहाँ से स्लाइड वगैरह करके देखते हैं। NFC का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। जैसे कि कई चीज़ें होती है ना सेटिंग में जाने की जरूरत पड़ रही है, वो डायरेक्टली आप यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल से भी उसे कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो आपको देखने मिलता है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जाओगे तो इस फोन के अंदर डार्क मोड को भी ऑन कर सकते हो। जैसे कि मेरे फोन में डार्क मोड ऑन हो चुका है। डार्क मोड में आपका फोन बेसिकली इस प्रकार से चलेगा। तो ये चीज़ आपको देखने मिलती है। कभी बोर हो जाता है तो डार्क मोड में अपने फोन को यूज वगैरह करो, या शेड्यूल वगैरह भी कर सकते हो ऑटोमेटिकली कब ऑन होना चाहिए। तो ज़्यादातर से लोग इसको रात में ऑन करके रखते हैं, तो अपने हिसाब से शेड्यूल वगैरह भी सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर देखने को मिल जाती है, जिसका नाम है स्क्रीन रिफ्रेश रेट का फीचर। इस पर एनेबल करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा 120 hertz, 90 hertz, 60 hertz. By default ये शायद तक आपको 120 हर्ट्ज या 90 हर्ट्ज पे होगा, तो इसको ऑटो पे आप सेलेक्ट कर लीजिए, मैं यही सजेस्ट करूंगा। इससे क्या होगा ना, मतलब ऑटोमेटिकली जिसको जरूरत पड़ेगी वही ये यूज करता रहेगा, जिससे आपकी बैटरी लाइफ थोड़ी ज़्यादा चलेगी। 120 हर्ट्ज में स्मूथ तो चलता है बिल्कुल फोन, लेकिन बैटरी बहुत ज़्यादा लो करता है। नेक्स्ट फीचर की बात किया तो वो भी आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर देखने मिलता है। यहाँ पे लॉक स्क्रीन का ऑप्शन, लॉक स्क्रीन पे अपना नाम लिखना चाहते हैं तो वो लिख सकते हैं SHUBHM, जो भी लिखना है लिख दे दीजिए। जैसे कि शुभम लिख दिया तो लॉक स्क्रीन पे आपका नाम शो करेगा, जैसे कि आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखते हैं भाई साहब लॉक स्क्रीन पे मेरा नाम आ चुका है, देख सकते हैं शुभम। और नेक्स्ट फीचर की बात किया तो वो आपको मिलता है स्टेटस बार के अंदर। स्टेटस बार में जैसे जाओगे तो इन तीनों ही फंक्शन को आप ऑन कर लो। इससे क्या होगा, जब भी इंटरनेट की स्पीड आएगी वो आपको दिखाएगा क्या इंटरनेट स्पीड है, बैटरी परसेंटेज आपके फ़ोन में क्या है, नोटिफिकेशन किस ऐप से क्या आ रही है, वो आपको यहाँ पे पता लगता रहेगा। नेक्स्ट फीचर की बात किया तो आपको देखने मिलता है फ्रीजर मोड का फीचर। यहाँ पे देखते हो ऑटोमेटिकली ये आइकन होगा, इसमें जाइए, यहाँ पे ऐप ऐड कर लीजिए। इससे क्या होगा, जैसे कि ये ऐप मैं ऑन कर दूंगा तो इसे देखते हैं ये चलाऊंगा तो यहाँ पे बैकग्राउंड में जो भी चीज़ें यूज कर रहा होगा तो उसको ये फ्रीज वगैरह कर देगा, जिससे आपको काफ़ी सही परफॉर्मेंस मिलेगी जो ऐप यूज कर रहे हो। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने मिलता है। नेक्स्ट फीचर की बात किया तो वो आपको देखने मिलता है पर्सनलाइजेशन का फीचर। पर्सनलाइजेशन पे आप जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा my video show का फीचर। मान लीजिए जब भी कोई कॉल आ रही है तो किस हिसाब से उसका स्टाइल वगैरह होना चाहिए, और यहाँ प्लस में जाके और भी ऐड करना है तो ऐड वगैरह कर सकते हो। तो ये चीज़ देखने को मिलता है। लॉक स्क्रीन को भी आप कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो। ये फीचर कौन देता है यार। नेक्स्ट फीचर की बात किया तो वो आपको देखने मिल जाता है। यहाँ पे देखते हैं फॉन्ट वगैरह चेंज करने का फीचर, फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। डेस्कटॉप सेटिंग का फीचर देखने को मिलता है, जो कि आप डायरेक्टली यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं प्रेस एंड होल्ड करके, और यहाँ पे जाओगे तो यहाँ से भी ये चीज़ें देखने को मिलती है, जिसके मैंने सारे फीचर आपको बता ही दिए हैं। नेक्स्ट इसमें देखते हैं थीम वगैरह चेंज करना है तो वो भी आप इसके अंदर कर सकते हैं। लाइव वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसमें अलग अलग प्रकार के देखने को मिल जाते हैं। देखते हैं कुछ इस प्रकार के लाइव वॉलपेपर देखने को मिलते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग लाइव वॉलपेपर आप यूज करके देखिए। और यहाँ पर टच वाला वॉलपेपर भी देखने को मिलता है, यहाँ से टच करोगे तो यहाँ पर देखते हैं कुछ इस प्रकार से इफेक्ट वगैरह आएगा। ये थोड़ी बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करेगा, लेकिन अच्छा बहुत लगता है दिखने के अंदर ही। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ इस फोन के अंदर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को किस प्रकार से इनेबल कर सकते हो। तो सिंपली इसके लिए क्या करना पड़ेगा, AOD आपको सर्च करना है और सिंपली ये वाली एप्लीकेशन डाउनलोड करके अपने फोन के अंदर ओपन कर लेना, और रिंग लाइट के साथ और भी अच्छा लगेगा दिखने के अंदर ही। जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन कर लोगे तो यहाँ पे काफी सारे स्टिकर वगैरह देखने को मिलेंगे। जो भी आपको स्टिकर पसंद आते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाले, वो इसके अंदर आप सेट वगैरह कर लीजिएगा, ठीक है। जो भी पसंद आए मैंने अपने ऑटोमेटिकली सब कुछ सेट करके दिखाऊंगा। वो स्टाइल आपको कौन सा रखना है वो अपने हिसाब से इसमें वो स्टाइल रख सकते हैं। बैकग्राउंड और कलर जिस हिसाब से रखना है अपने हिसाब से इसको पूरा कस्टमाइज का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। फॉन्ट स्टाइल आप चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे एज लाइटिंग का फीचर भी देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखते हैं एज लाइटिंग का एनिमेशन देखने को मिलता है, अपने हिसाब से इसको चेंज वगैरह कर सकते हैं। कौन सी एज लाइटिंग चाहिए भाई, ये वाली चाहिए, ये वाली चाहिए, ये वाली चाहिए, तो जो भी आपको एज लाइटिंग रखना है वो इसके अंदर आप रख सकते हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तो आपका एक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन वो रिंग लाइट के साथ और भी अच्छा लगेगा। तो उसको अनेबल करने के लिए सिंपली प्ले स्टोर में जाना और एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है। रिंग लाइट आप सर्च कीजिएगा, ये वाली एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है। इसमें काफ़ी सारे मल्टीपल ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको ये वाली डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद इसको आप अनेबल कर दीजिएगा। अनेबल करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, सिंपली देखते हैं इसका सर्कल है, देखते हैं पहले सबसे पहले इसका जो आपको कलर है वो आप चेंज वगैरह कर लीजिएगा इस प्रकार से। उसको आपको अपने हिसाब से सेंटर में सेट वगैरह करना पड़ेगा, इधर उधर पोजीशन करके। थोड़ा सा टाइम लगेगा, अपने पोजीशन के हिसाब से कैमरा के अराउंड बिल्कुल सेट कर लीजिएगा। मैं डायरेक्टली आपको सेट करके दिखाता हूँ। और फाइनल आउटपुट कुछ इस प्रकार से आपको देखने मिलेगा, always on display plus ring light. दिखने में कितना अच्छा लग रहा है ना ये। और साथ साथ मैं एज लाइटिंग के साथ और भी अच्छा लगता है, एज लाइटिंग वाला भी आपको दिखाता हूँ। देखते कुछ एज लाइटिंग में आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाता है, देखने में काफी इंटरेस्टिंग लगता है यार। तो यही कुछ आपको Infinix Note 30 5G के अंदर टिप्स एंड ट्रिक्स देखने को मिल जाते हैं। और आपको कौन सा फीचर अच्छा लगा बताना कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।